श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, 8 नवंबर को मंगलवार के दिन कार्तिक मास की पूर्णिमा है और इस दिन चंद्र ग्रहण भी है। तो चंद्र ग्रहण का सूतक काल कब रहेगा, चंद्र ग्रहण को क्या करना चाहिए और चंद्र ग्रहण के बाद आपको विशेष एक उपाय क्या करना चाहिए। मात्र 9 लौंग का आपको उपाय करना है, बहुत ही अचूक उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। देखिए, कार्तिक मास की पूर्णिमा 8 नवंबर को है और चंद्र ग्रहण जो है वो शाम को 8 नवंबर को शाम को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा, जो कि छह बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगा शाम को ही। तो चंद्र ग्रहण का जो सूतक काल रहेगा वो सुबह आठ बजकर दस मिनट से शुरू हो जाएगा, जो कि शाम को छह बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगा। यानी कि आज के इस वीडियो में हम जो 9 लौंग का जो उपाय आपको बता रहे हैं वो आपको छह बजकर बीस मिनट के बाद करना है, यानी कि शाम को करना है। देखिए, ग्रहण के समय आपके घर के मंदिर जो हैं वो आपको बंद कर देना है, घर के मंदिर के कपाट बंद कर देना है और साथ ही साथ ग्रहण के समय आपको कुछ भी चीज़ ग्रहण नहीं करना चाहिए। देखिए, ग्रहण के समय आपको भोजन भी ग्रहण नहीं करना चाहिए, इससे नकारात्मक ऊर्जा आपके शरीर में आती है। देखिए, गर्भवती महिला और बुजुर्ग जो होते हैं, अगर उन्हें दवाई लेनी है तो वो दवाई ले सकते हैं, या कुछ भी उन्हें कुछ खाना हो, कुछ भी ग्रहण करना हो तो वो तुलसी दल का उपयोग करके ही, के ही वो ग्रहण करें। आगे आपको बात समझ में। देखिए, विशेष गर्भवती महिला जो है ग्रहण के दौरान उनको बाहर नहीं निकलना है। देखो, अब आपको करना क्या है, ग्रहण पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा तो, तो साढ़े पाँच बजे के पहले आपको 9 लौंग लेनी है। बिल्कुल ध्यान से समझना, 9 लौंग आपको 2 कटोरी में लेनी है। एक कटोरी में आप 5 लौंग लेंगे और दूसरी कटोरी में आप 4 लौंग लेंगे। देखिए, जिसमें आपने 5 लौंग रखी है वो कटोरी आपको रखना है आपके घर के मुख्य द्वार के वहां पर, वो आपको आपके घर के मुख्य द्वार पर सीधे तरफ रख देना है, ठीक है। और एक कटोरी में 4 लौंग रखी है वो आपको घर के मंदिर में रखना है। ग्रहण का कोई भी नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन में नहीं पड़ेगा। अगर चंद्र ग्रहण लगता है तो आपके घर से शीतलता, शांति जाती है, तो आपके घर में सुख, समृद्धि, शांति बनी रहे, इसलिए भी आपको ये उपाय करना है। देखो, अब आप क्या करेंगे, ग्रहण के समय हो सके तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। और आज के दिन त्रिपुरासुर नामक राक्षस का वध भी भगवान शिव ने ही किया था। चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाने के बाद, यानी कि छह बजकर बीस मिनट के बाद, यानी कि छह बजकर बीस मिनट के बाद आपको क्या करना है, स्नान आदि करने के बाद थोड़ा सा कपूर लेना है और आपको आपके घर के मुख्य द्वार पर आना है और आपने जो लौंग रखी है 5, उसके ऊपर आपको कपूर डालना है और उसे वहीं पर प्रज्वलित करना है। इससे आपके घर में कोई भी नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं करेगी, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, उन 2 लौंग में आपको वापस कपूर डालना है और उसे प्रज्वलित करना है और उसे पूरे घर में आपको दिखा देना है। इससे घर में जो भी ग्रहण का गलत प्रभाव पड़ा होगा इससे वो सब दूर हो जाएगा, ठीक है। अब आपके पास बची 2 लौंग और आपको लेकर के जाना है शिव मंदिर में। आप क्या करेंगे, एक दीपक रखेंगे, दीपक के अंदर कपूर डालेंगे और उसके बाद ये 2 लौंग रखेंगे और भगवान शिव के आप आरती कर लें। अगर आरती नहीं आती है तो ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको भगवान शिव की आरती करनी है। अब आप क्या करेंगे, थोड़ी देर इसे ठंडा होने के लिए रख दें देखिए अब ये जो भस्म है इसे थोड़ा सा चूर करके भगवान शिव के ऊपर आपको अर्पित कर देना है कार्तिक पूर्णिमा की रात में ही। बस इतना सा उपाय करना है। इससे आपके घर में किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई भी गलत प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।